नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से malva ki kheti यूट्यूब चैनल पर। किसान साथियों, इस बार लहसुन की फसल में भी अनेक प्रकार की समस्याएं आपको पूरे मौसम सीजन के दौरान देखने को मिली हैं। काफ़ी ज़्यादा स्प्रे हो चुके हैं, फसल बहुत खर्चीली है किसान साथियों, और भाव इस बार अच्छे बने हुए हैं, जिस कारण किसान भाई इसमें कुछ भी कसर नहीं छोड़ना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि कैसे भी करके मेरी उपज हो तो आकि मुझे अच्छा उत्पादन मिले। और किसान साथियों, जैसा कि आपको पता है कि जो लहसुन की जो उपज होती है वो अच्छी होती है तब जब उसके कंद बड़े होते हैं, क्योंकि माल तभी ज़्यादा निकलता है जब कंद बड़े होते हैं और वज़न भी उसमें बढ़ता है, न कि उनकी संख्या से बोरियां भरती हैं। बोरियां भरती हैं तो लहसुन की गांठों से जितनी ज़्यादा बड़ी गांठें उतनी जल्दी बोरी भर जाती हैं, ये आप भी जानते हैं। और लहसुन की गांठ बढ़ाने के लिए आपको अनेक प्रकार के वीडियो या किसान साथियों के सुझाव या जो दुकानदार होते हैं उनके द्वारा अनेक प्रकार के प्रोडक्ट प्रयोग करने के लिए कहा जाता है कि आप ये दवा डालो, आप ये टॉनिक डालो, आप इसका प्रयोग करो, आप उसका प्रयोग करो। किसान साथियों, मैं आपसे एक बात साफ रूप से कहना चाहता हूँ कि ऐसी कोई दवा तो है नहीं कि उसका प्रयोग करके आप अपनी कमज़ोर फसल या बीमार फसल या कीटग्रस्त फसल से अच्छा उत्पादन ले सकें। यदि आपके खेत में जान है तो आपकी फसल में जान रहेगी, और आपकी फसल में जान है तो निश्चित रूप से उसका उत्पादन अच्छा होगा। खेत में जाने का मतलब किसान साथियों, उसमें ऑर्गेनिक मैटर अच्छा हो, उसमें सभी प्रकार के सूक्ष्म पोषक तत्व भरपूर मात्रा में उपलब्ध हो, और समय पे आपने उसमें इरिगेशन यानी सिंचाई की हो, साथ ही समय पे आपने उसमें रोगों और कीटों को कंट्रोल करने के लिए स्प्रे किया हो। बस इन्हीं चीज़ों की आवश्यकता होती है आपकी फसल को अच्छा उत्पादन लेने के लिए। लेकिन इनमें एक और सबसे बड़ा जो रोल होता है ना किसान साथियों, वो होता है क्लाइमेट का, मौसम का। तो हम बात कर रहे थे कि जो लहसुन की फसल का जो गांठ बड़ा बनाने के लिए की दवाई के बारे में बहुत किसान भाइयों के सवाल भी आ रहे हैं, और वो यूट्यूब पर भी सर्च कर रहे हैं कि काश कोई ऐसी दवा मिल जाए जिसका प्रयोग करके मैं अपने लहसुन का जो गांठ है, उसका कंद है, वो बड़ा कर सकूं। अनेक प्रकार की वीडियो में आपको मैं पिछले वीडियो में भी बता चुका हूं कि आपको पीजीआर का प्रयोग करने को कहा जाएगा, आपको जीरो जीरो पचास का प्रयोग करना कहा जाएगा, बोरोन का प्रयोग आप कीजिए, तो किसान साथियों, मैंने आपको बताया है कि ये काम कैसे करते हैं। ये कोई अलग से कोई दवा तो है नहीं कि इसका प्रयोग करते ही आपके लहसुन की फसल में गांठ बड़ा हो जाएगा। यदि आपकी फसल अच्छी है और वो ज़्यादा हाइट ले रही है तब आपको पीजीआर का प्रयोग करना है, ताकि जो उसकी अनावश्यक एनर्जी जो ख़त्म हो रही है वो न हो और वो फ़ायदा आपके पौधे की ताकत का पूरा फ़ायदा आपके लहसुन की फसल का कंद को मिले। और जो जीरो जीरो पचास बोरोन, किसान साथियों जो बो-, बोरोन और जीरो जीरो पचास यानी जो पोटेशियम सल्फेट आता है, इसका प्रयोग आप लहसुन में जो चमक होती है उसका वजन बढ़ाने के लिए होती है, उसके लिए इसका प्रयोग किया जाता है, शाइनिंग के लिए और वज़न बढ़ाने के लिए। हालांकि ये हमारी फसलों के एक तो पोटेशियम, जिसे पोटास के नाम से भी जानते हैं आप किसान साथियों, ये हमारी फसलों की सभी प्रकार की उसके लिए एक मुख्य पोषक तत्वों में गिना जाता है। जो आखिरी काम होता है इसका वो यही होता है कि जो आपके जो क्वालिटी बने लहसुन की या किसी भी फसल की, वो इसी के ऊपर डिपेंड करती है। उसका वज़न और उसका जो ठोसपन होता है वो सभी पोटेशियम उर्वरक के कारण ही होता है। तो इसीलिए हम लास्ट कंडीशन में उसको देते भी हैं वाटर सोल्यूबल फर्टिलाइज़र के रूप में। तो आपने यदि इसका प्रयोग नहीं किया है तो आप कर सकते हैं लास्ट कंडीशन में। आखिरी सिंचाई के बारे में भी मैंने बताया था कि आप ये जीरो जीरो पचास का आप ड्रेंचिंग कर सकते हैं तीन किलो प्रति बीघा के हिसाब से। किसान भाइयों ने उसके फीडबैक भी दिए, उन्हें भी अच्छा रिजल्ट मिला। किसी ने बावन चौंतीस का प्रयोग किया, आप भी प्रयोग कर सकते हैं। और यदि आपने लास्ट इरिगेशन कर दिया है तो आप जीरो जीरो पचास का स्प्रे भी कर सकते हैं। मात्रा भी मैंने आपको बताई है, अधिकतम मात्रा किसान साथियों आप तीन से पाँच ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब रख सकते हैं और इसका स्प्रे कर सकते हैं। बोरोन भी वही काम आपके कंद फटने की समस्या को वो थोड़ा रोकता है, शाइनिंग लाता है, तो आप उसका भी प्रयोग साथ में कर सकते हैं। लेकिन आप अनेक प्रकार के टॉनिक का प्रयोग कर लें इस समय, या ऐसे कोई आपको कोई दवा दे दें कि उससे लहसुन का कंद का साइज़ बढ़ जाए और कभी आप प्रयोग कर लें तो मुझे भी बताइएगा किसान साथियों, क्योंकि आज दिन तक तो मुझे ऐसी दवाई ढूंढने से भी नहीं मिली। मैं रिसर्च पेपर भी इसी इंटरनेट के ज़रिए विदेशों के जो रिसर्च हुए हैं लहसुन पर उनके पढ़ता रहता हूँ, और मुझे तो ऐसा वहाँ पे कोई लगा नहीं है उनके रिसर्च रिपोर्ट में किस फर्टिलाइज़र का क्या इफेक्ट पड़ता है, किस पोषक तत्वों की कमी से कौन से रोग होने की संभावना रहती है, उन्हीं के बारे में बताया जाता है। और उन्हीं के आधार पर और थोड़े अपने अनुभव के आधार पर मैं आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी शेयर करने की कोशिश करता हूँ। बहुत सारे किसान भाइयों को पसंद भी आती हैं, कुछ को नहीं भी आती हैं। तो हो सकता है किसी को ना पसंद आए तो किसान साथियों, ये तो अपना अपना मत है, क्योंकि सार्वजनिक मत तो एक हो नहीं सकता कभी भी। तो आपको ऐसा कोई प्रोडक्ट मिल जाए कि जिससे कि लहसुन का साइज़ अचानक से बढ़ गया हो और आपकी कमज़ोर फसल भी अच्छा उत्पादन आपको दे गई हो, तो किसान साथियों अन्य किसान भाइयों के हित में उसके बारे में आप कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा, ताकि अन्य किसान भाइयों को भी लाभ हो। किसान किसान का हितैषी होगा तभी हमारा देश का कल्याण हो सकता है।
तो किसान साथियों, इस वीडियो बनाने का उद्देश्य यही था कि लास्ट कंडीशन में भी आपकी फसल का जो उत्पादन है वो आपकी पूरी फसल की अवधि में वो कैसा रहा है, आपका पौधा कितना पौष्टिक रहा है और उसे कब कब स्ट्रेस मिला है, कब और आपने कब उसे स्ट्रेस से निकालने के लिए दवाइयों का प्रयोग किया है। और सबसे ज़्यादा रोल तो मैंने अभी बता ही दिया है कि आपकी फसल चाहे हाइट ले ले, लेकिन कंद ना बनने की समस्या क्लाइमेट के कारण भी हो सकती है। तो ये छोटे छोटे कारण हैं और जो उपज होना है वो होके रहेगी। हम अपना प्रयास पूरा कर रहे हैं, इसी में हमें खुश रहना है किसान साथियों। देना परमात्मा के हाथ में है, लेकिन हमें अपनी तरफ से कोई कसर छोड़ना नहीं है, क्योंकि काफ़ी खर्चीली फसल है और काफ़ी खर्च आपने किया है कुछ उम्मीद के साथ। तो किसान साथियों, आपकी उम्मीद पूरी हो, आपकी फसल से आपको अच्छा उत्पादन मिले, आपकी भरपूर फसल हो और आपकी आर्थिक उन्नति हो। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ कोई विशेष जानकारी तो इस वीडियो के माध्यम से नहीं दी मैंने, लेकिन आपकी फसल अच्छी हो और अनावश्यक खर्च ना करें किसी प्रकार के टॉनिक का और इसी कोई ऐसी दवा जिससे कोई दुकानदार या कहीं से आपको जानकारी मिलेगी इसका प्रयोग करने से लहसुन का कंद बढ़ता है, तो ऐसी कोई दवा है नहीं, क्योंकि फसल को जो भोजन चाहिए उसी में उसको शक्ति मिलती है। जैसे हमें भोजन चाहिए, हमें भोजन से ही ताकत मिलती है। तो एक सामान्य प्रक्रिया है किसान साथियों, आप अपनी फसल की केयर अच्छी तरह से करते रहिए और यदि आपकी फसल कगने की पकने की कगार पर हैं तो आप उसकी सिक्योरिटी भी कीजिए किसान साथियों। बहुत वीडियो वायरल हो रहे हैं कि बहुत सारे चोर लोग जो लहसुन उखाड़ कर उखाड़ कर ले जा रहे हैं, तो आप पूरी मेहनत की है, आप उसकी सिक्योरिटी का भी इंतज़ाम कीजिए और इस प्रकार से अपनी फसल की केयर करते रहिए किसान साथियों। एक छोटी सी जानकारी टॉनिक के बारे में, क्या टॉनिक से लहसुन का उत्पादन बढ़ सकता है, इसके बारे में मैंने आपको बताने की कोशिश की है। हो सकता है कुछ किसान भाइयों को ये वीडियो एग्री हो, कुछ को ना हो, तो ये तो आपके मत के ऊपर निर्भर करता है। तो जो मुझे अच्छा लगा और जो उचित लगा वो मैंने आपको बताया है। तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं किसान साथियों। और किसी भी प्रकार की कोई समस्या आ रही है आपको तो आप कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। आपने कुछ अनोखा प्रयोग किया है और आपको कुछ फ़ायदा मिला है तो आप कमेंट के माध्यम से भी बता सकते हैं, ताकि अन्य किसान भाइयों को भी उस जानकारी का लाभ हो और वो भी अपनी फसल में उसका प्रयोग करके लाभ उठा सकें। तो किसान साथियों, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए ख्याल रखिएगा आप अपना, अपने परिवार का, अपने पशुधन का और अपनी फसलों का। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।